आप दो बार बोलेंगे अमर रहे अमर रहे नेताजी सुभास चंद्रबोष मंतरी परिशत के मेरे सहयोगी स्रिमान महेश शर्माजी आजाधिन फोज के सदस्य और देश के वीर सपूत और हम सब के बीच स्रिमान लाल्टी राम जी, सुभास बाबु के भतीजे, बाइच चंद्रकुमार भोज जी, ब्रिगेडियर, आरेज चिकारा जी, और यहां उपस्तित, सुरक्षा बलों के सेना के सभी पूर्व अफसर, अन्द्य महानुभाव, भाई और बहनों, आज, 21 अक्तुबर के इतियास एक दिन, लाल किले पर, बजारोहन का यह उसर, अब कल्प ना कर सकते हैं, कि मैं कितना अपने आपको सौभागे मानता हूँ, यह बही लाल किला है, जहां पर, विक्ट्री परेड का सपना, नेताजी सुभाज चंद्र बोज ने, 75 वर्ष पुर्व देखा था, आजाज हिन सरकार के, पहले प्रधान मंत्री के रूट में, शपत लेते हुए, नेताजी ने अइलान किया था, कि इसी लाल किले पर एक दिन, पुरी शान से तिरंगा लहराया जाएगा, आजाज हिन सरकार, अखंड भारत की सरकार थी, अविभाजित भारत की सरकार थी, मैं देश वासियों को, आजाज हिन सरकार के, 75 वर्ष होने पर, बहुत बहुत बधाई देता हूँ, साथियों अपने लक्ष के प्रती, जिस व्यक्ति का, इतना सांब विजन था, लक्ष को हासिल करने के लिए, जो अपना सब कुछ दाओं पर लगाने के लिए निकल गया हो, जो सिर्फ और सिरफ देश के लिए समर्पित हो, ऐसे व्यक्ति को याद करने भर से ही, पीड़ी दर पीड़ी प्रिरित हो जाती है, आज मैं नमन करता हूँ, उन माता पिता को, जिनों ने, नेता जी जैसा सपूत, इस देश को दिया, जिनों ने, राश के लिए बलिदान देने वाले, वीर विरांगनाओं को जन्म दिया, मैं नतमस्तग हूँ, उन सैनिकों और उनके परिवारों के आगे, जिनोंने स्वतंत्रता की लडाई में, सर्वस्वन्योचावर कर दिया, मैं पूरे विश्व में फैले, उन भारतवासियों को भिस्मरन करता हूँ, जिनोंने नेताजी के इस मिशन को तन, मन, दन से सहयोग किया था, और स्वतंत्र, सम्रुत, ससक्त भारत बनाने में, अपना बहुमोली योगदान दिया था। साथियों, आजाध हिन सरकार, ये आजाध हिन सरकार, ये सिर्प नाम नहीं था, बलकि नेताजी के नित्रुत्व में, इस सरकार द्वारा हर शेत्र से जुड़ी योजनाय बनाई गई थी। इस सरकार का अपना बैंक था, अपनी मुद्रा थी, अपना डाग्ति कड़ था, अपना गुप्तचर तंत्र था, देश के बाहर रहकर, सीमित समसाधनों के साथ, शक्ति सालिस सामराज्य के खिलाब इतना व्यापक तंत्र विक्सित करना, शसत्त करांती अभूत्पुर्व, मैं समातावी असाधारन कारिय था। नेता जी ने एक ऐसी सरकार के विरुद्ध, लोगों को एक जोट किया, जिसका सूरज कभी अस्त नहीं होता था। दुनिया के एक बड़े हिस्से में, जिसका सांसन था, अगर नेता जी की खुद की लेखनी पड़े, तो हमें ज्याद होता है कि वीर्ता के शिर्ष पर पहुंचने की नीव, कैसे उनके बच्पन में ही पड़ गई थी। वर्ष 1912 के आसपास, आज से 166 साल पहले, उन्होंने अपनी मां को जो चिठी लिखी थी, वो चिठी इस बात की गवाह है, कि सुभाज बाबु के मन में गुलाम भारत की स्थिति को लेकर, कितनी बेदना थी, कितनी बेचेनी थी, कितना दर्द था। द्यान रखिएगा, वो उस समय सिरफ 15-16 साल की उमर के थे, सैंकडो वर्षों की गुलामी ने देश का जो हाल कर दिया था, उसकी पीड़ा उन्होंने अपनी मा से पत्र के द्वारा साजा की थी, उन्होंने अपनी मा से पत्र में सवाल पूछा था, कि मा, क्या हमारा देश दिनों दिन और अधीक पतन में गिरता जाएगा, क्या, ये दुखिया भारत माता का कोई, एक भी पुत्र ऐसा नहीं है, जो पुरी तरह, अपने स्वार्व को तिलांजी देकर, अपना संपूर्ण जीवन, भारत मा की सेवा में समर्पित कर दें, बोलो मा, हम कब तक सोते रहेंगे, पंद्रा सोला साल की उमर के सुभाद बाबु ने, मा को ये सवाल पूछा था, भागी और बेहनों, इस पत्रा में, उन्होंने मा से पुछे गए सवालों का उत्तर भी दे दिया था, उन्होंने अपनी मा को सपर्च किया कर दिया था, कि अब, अब और प्रतिक्षान नहीं की जा सकती, अब और सोने का समय नहीं है, हमको अपनी जड़ता से जागना ही होगा, आलच्य त्यागना ही होगा, और कर्म में जुट जाना होगा, ये सुभाद बाबु, पंदरा सोला साल के, अपने भीतर की स्तिवर उत्तकंटरा नहीं, किशोर सुभाद बाबु को, नेता जी सुभाद बना दिया, नेता जी का एकी उदेश था, एकी मिशन था, भारत की आज़ादी, मा भारती को गुलामी की जंजिरों से मुक्त कराना, यही उनकी विचार दारा थी, और यही उनका कर्मक्षेत्र था, साथियों, सुभाद बाबु को अपने जीमन का लक्ष ताय करने, अपने अस्तित्व को समर्पित करने का मंत्र, स्वामी विवेकानन और उनकी सिक्षाओं से मिरा, आत्मनो मोक्षार्दम जगत हितायचर, यानि जगत की सेवा से ही मुक्ती का मार्ग खुलता है, उनके चिंतन का मुख्य आधार था, जगत की सेवा, अपने भारत की सेवा के इसी भाव की बज़़ से, वो हर यातना सहते गए, हर चुनोती को पार करते गए, हर साजीस को नाकाम करते गए, भाई और भहनो, सुभाज बाबो, उन सेनानियों में रहे, जिनोंने समय के साथ, खुद को बढ़ला, और अपने लक्ष को ध्यान में रखते हुए, अपने कदम उठाए, यही कारण है, कि पहले उन्होंने, महत्मा गांधी के साथ कॉंग्रेस बहरेकर, बेश्मही प्रयास किये, और फिर हालात के मुताबिक, उन्हें ससस्त्रक्रांती का रास्ता चुना, इस मार्ग ने स्वतंत्रता आंदोलन को और तेज करने में बड़ी भुमिक आने भाई, साथ क्यों, सुभाज बाबु ने जो विश्व मन्थन किया, उसका अमरुत सिर्फ भारत ने ही नहीं चखा, बलकि इसका लाप और भी दुसरे देशों को हुआ, जो देश उस समय अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे, उन्हें सुभाज चंडर बोज को देख करके पुरेरणा मिलती थी, उन्हें लगता था कि कुछ भी असंबव नहीं है, हम भी संगरिद हो सकते हैं, अंग्रेजों को ललकार सकते हैं, आज़ाद हो सकते हैं, महान स्वातंत्र सेनानी, नेलसल मंडेला, भारत रपना नेलसल मंडेला जिनेभी कहा था, कि दक्षिन आफ्रिका के छात्र आंदोलों के दोनान, वो भी सुभाद बाबु को अपना नेता मानते थे, अपना हीरो मानते थे, भाई और बहनों, आज हम आजाद हिंद सरकार के 75 वर्ष का समारोह मना रहे हैं, तो चार वर्ष बाद, 2022 में, आजाद भारत के 75 वर्ष पूरे होने वाले हैं, आज से 75 वर्ष पूर्व, नेता जिने सपत लेते हुए बादा किया था, एक ऐसा भारत बनाने का, जहां सभी के पास समान अधिकार हो, सभी के पास समान अवसर हो, उन्होंने वादा किया था, कि अपनी प्राचिन परंपराव से प्रेडा लेकर, उनको और गवरोव करने वाली सूखी और समरुद भारत का निर्मान करने का, उन्होंने बादा किया था, देश के संतुलित विकास का, हर छेत्र के विकास का, उन्होंने बादा किया था, बांटो और राज करो की उस दीती से, उसो जड़ से उखाण फैकने का, जिसकी वज़े से भारत इस बांटो और राजनिती ने सदियों तक देश को गुलाम रखा था, आज स्वतंत्रा के स्वतंत्रता के इतने वर्ष बाद भी, नेता जी का सपना पूरा नहीं हुआ है, भारत अनेक कदम आगे बढ़ा है, लेकिन अभी नई उचाईयों पर पहुँचना बाकी है, इसी लक्ष को पाने के लिए आज भारत के सवा सो करोड लोग नए भारत के संकल्पे साथ आगे बढ़ रहे हैं, एक ऐसा नाया भारत, जिसकी कल्पना नेता जी सुभाज चंद्र बोज ने भी की थी, आज एक ऐसे समय में, जबकि विद्वन स्वाकारी शक्तियां देश के बाहर और अंदर से हमारी स्वतंत्रता एक्ता और सम्विधान पर प्रहार कर रही है, बारत के प्रतेग निवासी का ये कर्तब्य है कि वो नेताजी से प्रेदित होकर उन शक्तियों से लड़ने, उन्हें परास्त करने और देश के विकास में अपना पुर्ण योगदान करने का भी संकल्प ले, लेकिन साथियों इन संकल्पों के साथ ही एक बात और महत्तपूर है, ये बात है राष्ट्रियता की भावना, राष्ट्रियता की भावना, यहीं लाल किले पर मुकदमे की सुनवाई के दवरान, आजाद हिंद फोच के सेनानी, शाहन अवाज खान ने कहा था कि सुभाज चंद्रबोस वो पहले व्यक्ति थे जिनोंने भारत के होने का एहसास उनके मन में जगाया, वो पहले व्यक्ति थे, जिनोंने भारत को बारतिय की नजर से देखना सिखाया, आखिर वो कौन सी परिस्तितिया थी, जिसकी वज़र से साहन वाज खान जी ने ऐसी बात कही थी, भारत को भारतिय की नजर से देखना और समझना क्यों आवश्यक्त था, यह आज जब हम देश की स्थिति देखते हैं, तो और स्पस्तरूप से समझ पाते हैं, भाई और बहनों, केम्बरिज के अपने दिनों को याद करते हुए, सुभाज बाबु ने लिखा था, कि हम बारतियों को यह सिखाया जाता है, कि युरोप ग्रेट बिटन का ही बड़ा स्वरूप है, इसलिए हमारी आदत युरोप को इंग्लेंड के चश्मे से देखने की हो गई है, यह हमारा दुर्भाग्य रहा कि स्वतमत्रता के बारत, भारत और यहां की व्यवस्ताओं का निर्मान करने वालों ने भारत को भी इंग्लेंड के चश्मे से ही देखा, हमारी संस्कृति, हमारी महान भाषाओं, हमारी सिख्षा ब्यवस्ता, हमारे पाठ्यक्रम, हमारे सिस्थिम को इस संक्रमन का बहुत नुक्षान उठाना पड़ा, आज मैं निश्चित तोर पर कह सकता हूँ, कि स्वतंत्र भारत के बाद के दशकों में, अगर देश को सुभाद बावु, सरदार प्रटेल जैसे व्यक्तित्वों का मारदर्शन मिला होता, बारत को देखने के लिए, वो स्वदेशी चस्मा नहीं होता, तो स्थीतियां बहुत बिन्न होती, साथियों, ये भी दुखद है, कि एक परिवार को, ये भी दुखद है, कि एक परिवार को बड़ा मनाने के लिए, देश के अनेक सपूतों, वो चाहें सरदार प्रटेल हो, बामा सामा मेर कर हो, उनी की तरही नेताजी के योगदान को भी भूलाने का बरसक प्रयास किया ग अब हमारी सरकार इस स्थिति को बदल रही है आप सभी को अब तक पता चला होगा यहां आने से पहले मैं राष्ट्रिय पुरिस मेमोलियर का समार्पन करने के कार्गम में था मैंने नेताजी सुभाजतन रबोज के नाम पर एक राष्ट्रिय सम्मान सुरू करने की वहां पर गोशना की है हमारे देश में जम नेच्रल कलिमिटी होती है आपता प्रबंदन और राहत और बचाव के काम में जो जूटते हैं दूसरों की जान बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाने वाले ऐसे सुरुवीरों को पुलिस के जवानों को अब हर साल नेताजी के नाम से एक सम्मान दिया जाएगा प्रबंदन की शान को बढ़ाने वाले हमारे पुलिस के जवान पैरा मिलिटरी फोर्स के जवान इसके हकदार होंगे साथ यों देश का संतुलिक विकास समाज के प्रतेक स्तर पर प्रतेक व्यक्ति को राष्ट निर्मान का अउसर राष्ट की प्रग्यती में उसकी भूमी का नेताजी के ब्रहत विज्ञ का एक एहम हिस्सा था नेताजी की अगवाई में बनी आजाधिन सरकार ने भी पूर्वी भारत को भारत की आजाधि का गेटवे बनाया था अप्रेल 1944 में 1944 में करनल शौकत मली की अगवाई में मनिपुर के मोईरांग में आजाधिन भोजने तिरंगा फैराया था ये भी हमारा दुर्भागे रहा है कैसे शौर ये तो आजाधि के अंधोलन में उत्तर पुर्व और पुर्वी भारत के योगदान को उतना स्थान नहीं मिल पाया विकास की दोड़ में भी देश का यहम अंग पीछे रह गया आज मुझे संतोज होता है कि जिस पुर्वी भारत का महत्व सुभास बाबु ने समझा उसे वर्तमान सरकार भी उतना ही महत्व दे रही है उसी दिशा में ले जा रही है इस छेत्र को देश के विकास का ग्रोथ इंजिन बनाने के लिए काम कर रही है भागी और बहनों मैं खुद को सवभाग्य साली मानता हूं कि देश के लिए नेताजी ने जो कुछ भी दिया उसको देश के सामने रखने का उनके दिखाए रास्तों पर चलने का मुझे बार बार आउसर मिला है और इसलिए जब मुझे आज के इस आयोजन में आने का निमंतर्ण मिला तो मुझे गुझरात के दिनों कि मैं नेताजी ने जोकारियों के स्पृति भी ताजा हो गई शात्यों जब मैं गुझरात का मुख्यमंतरी था तब 2009 में अईत्यासिक हरुपुरा कॉंग्रेस, कॉंग्रेस का अधिवेशन था? हरुपुरा कॉंग्रेस की अधिवेशन की आत्कों हमने एक प्रकार से फिर जागरत किया था उस अधीवेशन में जिस प्रकार सर्दार बल्लब भाई पटेल ने गुजरात लोगों ने नेताजी को कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने के बाद बेल गाड़ियों में बैट करके बहुत बड़ा जुलुस निकाला था बैसाही याने जो एक भव्य आयोजन किया गया था ठीक बैसाही द्रश्च हमने दुबारा दो हजार नौ में बही पर खड़ा करके इतियाहास को पुनर जिवित किया था बले वो कॉंग्रेस का दिवेशन था लेकिन वो दितियाहास का पृष्ट था हमने उसको जी करके जो आजादी के लिए जो समर्पित हुए वो उनका सवभाग्य था हम जैसे लोग जीने ये अवसर नहीं मिला हमारे पास देश के लिए जीने का विकास के लिए समर्पित होने का हम सब के लिए रास्ता खुला पड़ा है लाखो बलिदान देकर हम स्वराज तक पहुँचे हैं अब हम सभी पर समा सो करोड भारतियों पर इस स्वराज को सुराज के साथ बनाए रखने की चुनवती है नेशाजी ने कहा था हथियारों की ताकत और खुन की कीमत से तुम्हें आजादी प्रात्त करनी है फिर जब भारत आजाद होगा तो देश के लिए तुम्हें स्थाई सेना बनानी होगी जिसका काम होगा हमारी आजादी को हमाशा बनाए रखना आज मैं कह सकता हूँ कि भारत अब एक ऐसी सेना के निर्मान की तरफ बढ़ रहा है जिसका सपना नेताजी सुभास बोध ने देखा था जोश जुनून और जज़वा ये तो हमारी सेन्य परंपरा का हिस्सा रहा ही है अब तकनीक और आदुनिक हत्यारी शक्ति भी उसके साथ जोड़ी जा रही है हमारी सैन्य ताकत हमेशा से आत्मरक्षा के लिए ही रही है और आगे भी रहेगी हमें कभी किसी दूसरे की भूमी का लालच नहीं रहा हमारा सजियों सही त्याहा से लेकिन बारत की संप्रभुता के लिए जो भी चुनौती बनेगा उसको दो गुनी ताकत से जवाब मिलेगा चांकियों सेना को ससक्ट करने के लिए बीते चार बर्षों में अनेक कदम उठाए गए है दुनिया की बेस्ट टॉक्नलोजी को बारतिय सेना का हिस्सा बनाया जा रहा है सेना की छमता हो या फिर बहदुर जबानों के जीवन को सुगम और सलल बनाने का काम हो बड़े और कड़े फैसले लेने का साहच इस सरकार में है और ये आगे भी बरकरार रहेगा सर्विकल स्ट्राइट से लेकर नेताजी से जुड़ी फाइलों को सार्वजेदी करने तक का फैसला हमारी ही सरकार ने लिया है यहां मवजूद अनेक पूर्वसैनिक इस बात के भी साक्ची है कि दसकों से चली आ रही वन रैंक वन पेंशन की मांग को सरकार ने अपने बाइदे के मताबिक पूरा कर दिया इतना ही नहीं करीब ग्यारा हजार करोड रुपे का एरियर भी पूर्वसैनिकों तक पहुंचाया जा चुका है जिससे लाखो पूर्वसैनिकों को लाब मिला है इसके साथ साथ साथवे बेतन आयों की सिफारिश पर जो पेंशन ताय की गई है वो भी O.R.O.P. 1 रैंक बन पेंशन लागू होने के बाद ताय पेंशन के आधार पर बढ़ी है यानि मोरे फोजी भाईयों को पेंशन पर डबल बोना अजा मिला है ऐसे अनेक प्रयास पूर्व साइनिकों के जीवन को सरर और सुगम बनाने के लिए किये गए है इसके अलाबा साइनिकों के शोयर्य को बावी पीडिया जान पाए इसके लिए नेशनल वार मुजियम कार्य भी अब आखरी चरन पर पहुँच चुका है साथियों कल याने 22 अक्तूबर को राणी जासी रेजिमेंट के भी पच्चतर वर्ष पूरे हो रहे हैं शसस्त्र सेना में महिलाओं की भी बराबरी की भागिदारी हो इसकी नीव भी नेताजी सुभाचंद्र बोध नहीं रखी थी देश की पहली शसस्त्र महिला रेजिमेंट बारत की समरिद्ध परंपराओं के प्रती सुभाद बाबु के अगाद विश्वास का परणाम था तमाम विरोदों को दर किनार करते हुए उन्होंने महिलाओं सहिनिकों की सलामी ली थी मैं गर्व के साथ कह सकता हूँ कि नेताजी ने जो काम 75 वर्ष पहले सुरू किया था उसको सही माइने में आगे बढ़ाने का काम इस सरकार ने किया है इसी 15 अगस को मैंने यहीं लाल किले से एक बड़ा एलान किया था मैंने कहा था कि ससस्त्र सेना में सौर्ट सर्वीश कमिशन के माध्यम से नियूक्त महला अधिकारियों को पूरू समकष अधिकारियों की तरह ही एक पारदर्शी चैन प्रक्रिया द्वारा थाई कमिशन दिया जाएगा साथियों ये सरकार के उन प्रयासों का विस्तार है जो बीते चार वर्सों से उठाए गए है मार्च दोहजार सोला में नेवी में महलाओं को पाइलेट के रुपे इंड़ करने का फैसला लिया गया था कुछी दिन पहले ही नव सेना की छे जाबाज महला अधिकारियों ने समंदर को जीत कर विश्व को भारत की नारी शक्ति का परिचय करवाया इसके अलावा देश को पहली महला फाइटर पाइलोट देने का काम भी इसी सरकार के दौरान हुआ है मुझे इस बात का भी संतोष है कि आजाद भारत में पहली बार भारत की ससत्र सेनाओं को ससक्त करने देखरे करने का जिम्मा भी देश की पहली रक्षा मंत्री निर्मला सिता रामन जी के हाथ में है आज आप सभी के सयोग से ससत्र बलों के कौशल और समर्पन से देश पूरी तरह से सुरक्षित है समर्थ है और विकास के पतपर सही दिशा में तेज गती से लक्ष को पाने के लिए दौड रहा है एक बार फिर आप सभी को बेश वास्यों को इस महत्वपन अवसर पर रुदय परवग बहुत बहुत बधाई देता एकता अखंता और आत्मविश्वात के हमारी यात्रा नेताजी सुभाज चंद्र बोच जी के आशिरवात से निरंतर आगे बड़े इसी के साथ मेरे साथ सब बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बंद झाले